Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे एंड बहुत अच्छी प्रिपरेशंस चल रही होंगी आप लोगों के एग्जाम्स की। सो, आज की वीडियो आप एक मैराथन समझ सकते हैं क्योंकि इसमें हम टेन methods of teaching discuss करने वाले हैं। चाहे आपकी CDP की हम बात कर लें या फिर इंग्लिश पेडागॉजी की हम बात कर लें या फिर मैथ्स की बात कर लें, कोई भी सब्जेक्ट हो आपका, एसएसटी की बात हो, methods of Teaching सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और जो भी आपके एग्जाम्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मेथड्स हैं जिसमें से क्वेश्चंस आते हैं, वो टेन मेथड्स मैं आज एक ही सेशन में लेकर आई हूँ। सो I am sure इससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है और एक ही वीडियो में आपके सभी जो methods of Teaching है वो कवर होने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल भी कोई भी चीज़ आपने स्किप नहीं करनी है क्योंकि बहुत इंस्टेंट, बहुत शॉर्ट टाइम में हम ये सारे दस के दस मेथड्स जो हैं डिस्कस करने वाले हैं। So friends, before I start with the session, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में क्लिक कर दें बेल आइकन पर to get notifications of my latest uploads. Now starting with the session methods of teaching. तो सबसे पहले हमें methods of Teaching का मीनिंग पता होना चाहिए। ये जो मेथड्स है, ये वर्ड बना है मोड से या फिर वे। तो methods of Teaching, टीच करने के, पढ़ाने के क्या-क्या ढंग हो सकते हैं, क्या-क्या तरीके हो सकते हैं क्लास में, क्योंकि टीचर पढ़ाना चाहता है, क्यों? ताकि बच्चे उससे कुछ सीख सकें, बच्चे लर्निंग कर सकें। तो उस चीज़ के क्या वेज हो सकते हैं, क्या मेथड्स हो सकते हैं, तो वो हम आज वन बाय वन करके डिस्कस करने वाले हैं सभी मेथड्स जो हैं। So starting with the lecture method and the most common method of all the methods. Lecture method क्या होता है? टेलिंग मेथड बोलते हैं इसको, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर वन आपका क्या आ सकता है कि टेलिंग मेथड कौन सा होता है, ठीक है। तो आपको ऑप्शंस दी जा सकती हैं, that is the lecture method जो जनरली क्लासरूम्स में फॉलो होता है। ब्लैक बोर्ड टीचिंग होती है ना, तो टीचर्स बताते रहते हैं, बच्चे सुनते रहते हैं, ठीक है। So teaching a lesson in form of speech और टॉक, इसको हम क्या कहते हैं? Lecture method. तो टीचर यहाँ पे क्या होता है, एक्टिव होता है, क्योंकि lecture method में जो ज़्यादा रोल है ना वो टीचर्स का है और स्टूडेंट्स क्या होते हैं, लिसनिंग का काम होता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर पैसिव लिसनर्स का काम करते हैं, ठीक है। तो इस मेथड के जो मेरिट्स एंड डीमेरिट्स हैं हम वो भी देख लेते हैं। सो मेरिट्स देखिए इसके क्या हैं। More information can be given in short time, क्योंकि बच्चे जब डाउट्स बीच बीच में पूछेंगे तो टीचर्स का हम कह सकते हैं टाइम भी खराब होता है, थोड़ा माइंड डिस्ट्रैक्ट हो जाता है जो टॉपिक वो पढ़ा रहे हैं, तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थोड़े टाइम में दे सकते हैं। स्टिमुलेट इंटरेस्ट इन सब्जेक्ट, बच्चों का इंटरेस्ट बढ़ा सकते हैं टीचर्स। कुछ ऐसे पावरफुल स्पीकर्स होते हैं या फिर कहते हैं मोटिवेटर्स होते हैं टीचर्स, जो बोल कर ही ना बंदे का माइंड चेंज कर देते हैं, बच्चे का इंटरेस्ट भी बना सकते हैं सब्जेक्ट में, ठीक है। तो ये भी क्या बड़ी बात है। Then spoken words are better than books. अब बुकिश नॉलेज देने से बेटर है कि आपको, फॉर एग्जांपल मैंने अपने हैंडमेड जो नोट्स हैं ये बनाए हैं, ठीक है। मैं आपको ये नोट्स भी आपको सामने नजर आ रहे हैं और मैं आपको बोलकर भी पढ़ा रही हूँ, तो वो बेटर है कि आप बुक्स पूरी की पूरी डिटेल पढ़ें तो आपको बुक्स का निचोड़ कुछ ही शब्दों में लाकर सामने आपके रख दिया गया है, ठीक है, तो ये बेटर है। Then correlate previous and new concepts, तो बोलकर हम पुराने कंसेप्ट्स को, जैसे मैं अक्सर आपको कहती हूँ कि अगर आप ये CDP की सीरीज़ देख रहे हैं या फिर कोई भी सीरीज़ दे, देख रहे हैं तो उसको आप स्टार्टिंग से देखिए, क्योंकि जो चीज़ हम आज पढ़ रहे हैं इस वीडियो में, तो मैं अज्यूम करके चलती हूँ कि आपने प्रीवियस वीडियोस देखी हैं, तो मैं उस चीज़ को डिटेल में नहीं जाऊंगी, ठीक है। तो हम अज्यूम करते हैं कि प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स हम आपके जो है थोड़े बहुत रिवाइज करते हैं, उसको डिटेल में डिस्कस नहीं करते हैं, तो उनके को रिलेट करके हम नए कंसेप्ट्स को पढ़ाते हैं ताकि इजी भी हो जाए और पुराने कंसेप्ट जो है टाइम टू टाइम रिवाइज भी होते रहें। Then next is more students can listen and prepare notes, ठीक है, can be repeated और मॉडिफाइड। सो ये सारे क्या हैं, इसके मेरिट्स हैं। और जल्दी से इसके हम जो demerits, more workload on teachers, ठीक है, दो सबसे मेन हम कहते हैं कि ज़्यादा काम क्या है टीचर्स का है, टीचर्स ने ही लेक्चर प्रिपेयर करना है, कोई भी वो सारे पॉइंट्स कवर करने की कोशिश करते हैं जो बच्चे को जिसमें डाउट हो सकता है, और स्टूडेंट्स क्या होते हैं यहाँ पर पैसिव लिसनर्स होते हैं। तो ये मेथड में एक्टिव कौन है, टीचर्स हैं, पैसिव कौन है, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो ये सभी टीचर्स के लिए अच्छा नहीं है, जो टीचर्स गुड स्पीकर्स नहीं है या फिर ज़्यादा अच्छे से बच्चों को नहीं सिखा सकते, उनके लिए ये बेटर टेक्निक नहीं है। या फिर हम कह सकते हैं कि no learning by doing method, हम कहते हैं ना कि खुद से सीखें, करके सीखें, एक्सपेरिमेंट करके सीखें, काइनेस्थेटिक लर्निंग, तो वो इसमें बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट्स क्या है यहाँ पर पैसिव लिसनर्स हैं। इंडिविजुअल डिफरेंसेस इग्नोर किए जाते हैं, सभी क्लास को एक ही ढंग से पढ़ाना है तो हर बच्चे का पढ़ने का तरीका अलग होता है, तो किसी बच्चे को हो सकता है lecture method से समझ में ना आए, वो demonstration method से ज़्यादा अच्छे से पढ़ सकता हो भाई, तो lecture method से कैसे पढ़ेगा, ठीक है। तो ये क्या है, फास्ट स्पीड ऑफ लेक्चर है, इतनी फास्ट स्पीड है कि बच्चों के सिर के ऊपर से भी निकल जाता है कई बारी। सो यहाँ पर लैक ऑफ स्टूडेंट अटेंशन होती है, स्टूडेंट्स बोर हो जाते हैं एक ही मेथड से, मतलब सो ही जाते हैं एक्चुअली क्लास में, ठीक है। तो ये इसके कुछ डीमेरिट्स देखने को मिले हैं। Next is demonstration method, method number two. यहाँ पर क्या होता है ना, कुछ टॉपिक्स के कुछ डेमोज देकर अगर टीचर पढ़ाएं, वो एक्चुअल चीज़ सामने बच्चों को दिखाकर पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो वहां से क्या होता है ना, बच्चे एक्चुअल ऑब्जेक्ट को देखते हैं, कंसेप्ट क्लैरिफिकेशन होती है। फॉर एग्जांपल कोई मॉडल्स वगैरह होते हैं या फिर कंप्यूटर के पार्ट्स के बारे में अगर बताना है तो कंप्यूटर की लेबोरेटरी में जाकर बच्चे को वेरियस कंप्यूटर के पार्ट्स, ये हार्ड ड्राइव है, ये मदरबोर्ड है, ये हार्ड डिस्क है, कीबोर्ड है, ठीक है, ये सॉकेट है, यहाँ पर पेन ड्राइव लगती है, so and so, plug in plug out, जो भी सारी चीज़ें हैं वो अच्छे से दिखाना, जो चीज़ें बच्चे प्रैक्टिकली देखते हैं अपने सामने, ठीक है, डेमोन्स्ट्रेट होती देखते हैं, वो चीज़ें वो भूलते नहीं है। तो वो क्या होता है, बहुत अच्छी टेक्निक है, ठीक है। इसको teacher will actually show आ, मतलब जो भी चीज़ के बारे में डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर अर्थ दिखाना चाहते हो तो ग्लोब दिखा सकते हैं, ठीक है, अर्थ के बारे में एक्सप्लेन कर रहे हैं तो ग्लोब दिखाकर वहाँ से सारे डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं कि इतने परसेंटेज क्या है वहाँ पर वाटर है, या फिर इतने परसेंटेज क्या है कवर्ड एरिया है, ग्रीनरी है एंड सो ऑन। इसके देखिए जो डेमोन्स्ट्रेशन के हैं ये कुछ आ, हमारे पास स्टेप्स होते हैं, छः स्टेप्स। सबसे पहले अगर कोई भी चीज़ डेमोन्स्ट्रेट करनी है तो उसके लिए प्लानिंग होनी चाहिए और प्रिपरेशन होनी चाहिए। कोई चीज़ आप किसी के सामने प्रेजेंट करने वाले हैं तो उसकी प्रिपरेशन होती है, ठीक है। उसके बाद इंट्रोडक्शन ऑफ द लेसन, कोई चीज़ जो प्रेजेंट करने वाले हैं उसको इंट्रोड्यूस करना, फिर एक्चुअली उस चीज़ को टीच करना, टॉपिक को थोड़ा सा उसके बारे में बताना, फिर वो ऑब्जेक्ट सामने लेकर आना जिस चीज़ को आप डेमोन्स्ट्रेट करना चाहते हैं। फिर कौन से टीचिंग एड्स यूज़ कर रहे हैं आप, मॉडल यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, या फिर चार्ट यूज़ कर रहे हैं। देन फाइनली होता है इसमें ये प्रॉपर मेथड होता है, ठीक है। तो इसके ये सारे स्टेप्स होते हैं, आपने अपनी टीचिंग कोर्स में भी किए होंगे, तो ये कई बार स्टेप्स में भी आ जाता है कि ये स्टेप जो है स्टेप वाइज किस टॉपिक के किस मेथड के सब्जेक्ट स्टेप्स हैं, ठीक है, तो वो किसके हैं, ये डेमोन्स्ट्रेशन के। देन देखिए इसके जो मेरिट्स एंड डीमेरिट्स हैं। मेरिट्स क्या हैं, यहाँ पर हमें डीपर अंडरस्टैंडिंग हो जाती है डेमोन्स्ट्रेशन से, डिसिप्लिन में रहते हैं बच्चे, जब एक्टिव पार्टिसिपेशन होगी बच्चे इंटरेस्ट लेकर पढ़ेंगे, ठीक है। ये चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच है क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी सीखते हैं इस चीज़ से, बच्चों का मेन फोकस है इस चीज़ पर। डीमेरिट्स क्या है, हर एक टॉपिक के हम ये डेमोन्स्ट्रेट देकर तो हर टॉपिक नहीं पढ़ा सकते हैं ना, तो burden the students, burden students पे भी आ जाता है। टाइम कंज्यूमिंग मेथड है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस को फिर से इग्नोर किया जा रहा है क्योंकि एक ही मेथड के थ्रू पढ़ाया जा रहा है, बच्चे कुछ lecture method प्रेफर करते हैं या कोई और मेथड प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कॉस्टली मेथड भी है। अगर हम टीचिंग एड प्रॉपर हर चीज़ के लिए मॉडल बनाएंगे, चार्ट्स बनाएंगे या फिर कुछ ना कुछ सो एंड सो बनाएंगे तो उसमें कुछ खर्चा तो होगा ना, पैसा तो इन्वेस्ट होगा, तो ये कॉस्टली मेथड भी होता है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। अब देखिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हमारे प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड की तरफ, यानी कि कोई समस्या है उसका हमने हल निकालना है तो वो किस तरह निकालेंगे, बच्चे ही उसका हल निकालेंगे। तो in this method students are not told the solution of the problem, बच्चों को सोल्यूशन नहीं बताया जाता, लेकिन उनको थोड़े से हिंट्स दे दिए जाते हैं, थोड़े से बता दिया जाता है कि आप इस तरह से इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो खुद ही बच्चों को एक्सप्लोर करना है उस चीज़ में, प्रॉब्लम को खुद ही सॉल्व करना है, तो उसके स्टेजेस होते हैं या फिर उसके स्टेप्स होते हैं, तो वो क्या है वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर फाइव स्टेप्स हैं इसके प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के। First is identification of the problem. हम कहते हैं कि अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ गया कि इसमें लिखना क्या है, समझिए आधा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। तो प्रॉब्लम समझिए पहले इसमें करना क्या है, identification, then analysis of problems. अब हम एनालिसिस और जो सिंथेसिस है उस मेथड को भी डिस्कस करेंगे, तो इस चीज़ को आपको डिटेल में ना वहाँ पे समझ में आएगा। एनालिसिस में क्या होता है, बेसिकली बड़ी प्रॉब्लम को छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़कर उसको समझना। फॉर एग्जांपल मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम्स होती है ना, जैसे बॉडमास के हमने कॉन्सेप्ट्स भी किए हैं, सम्स किए हैं, तो ब्रैकेट्स को अलग अलग तोड़ के छोटे छोटे पार्ट्स में सॉल्व करके फिर एज अ होल उस पूरी प्रॉब्लम का हमने आंसर निकाला था। वो क्या होता है, एनालिसिस करना उस चीज़ का। फिर इंफॉर्मेशन को गैदर करना, then selection of one और मोर हाइपोथेसिस की कौन सी सिचुएशन सही हो सकती है, फिर जो हम चूज करते हैं उसको टेस्ट करना, then arriving at conclusion relative to solution of the problem. ये होता है फाइनल स्टेप इसकी तरफ। अब इसके इंपॉर्टेंस कह लीजिए, मेरिट्स डीमेरिट्स, ये चीज़ें देख लेते हैं। तो मेरिट्स क्या है, increase child's ability to think, develop knowledge etcetera. Then students learn to be self self dependent. अब जब बच्चे खुद से कुछ करते हैं ना, उनमें एक कॉन्फिडेंस आ जाता है और ओरिजिनलिटी आती है कि ये चीज़ हमने खुद से सॉल्व की है, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस तो नेचुरली आएगा, इंटरेस्ट भी बढ़ेगा, बच्चे मोटिवेट भी होंगे खुद से करने के लिए। तो ये क्या method of experience based learning, experience करके बच्चे सीखते हैं, learning by doing, learning by experience, ठीक है। ये क्या है, डायरेक्ट टू थिंकिंग, बच्चे बच्चों की जो थिंकिंग है वो एनहांस होती है। एक तो देखिए बना बनाया पकवान सामने आ जाना और एक खुद देखना कि क्या मसाले उसमें डलने वाले हैं, ठीक है, सारी चीज़ें खुद से एनालाइज करना, तो वो चीज़ क्या है, थिंकिंग जनरेट होती है जब हमें सारा काम खुद से करना होता है। लेकिन एक बनी बनाई चीज़ हमारे सामने आ जाए, बना बनाया प्रोजेक्ट आ जाए, सिर्फ उसको यूज़ करना है, that is not a challenging thing. वहाँ पर थिंकिंग भी ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है, तो एफर्ट्स भी कम लगते हैं। तो यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में एफर्ट्स बच्चों के लगते हैं, लर्निंग होती है, इंटरेस्ट जनरेट होता है। ओवरऑल क्या है, ये बहुत इंटरेस्टिंग टेक्निक है। अब हर चीज़ के कुछ मेरिट्स डीमेरिट्स होते हैं। मेरिट्स तो हमने डिस्कस कर लिए, डीमेरिट्स क्या है, theoretical concepts cannot be taught with this method. अब जो चीज़ें हम कहते हैं कि सिर्फ थ्योरेटिकली ही बताने वाली होती हैं, वो आप कैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड से बच्चों को करवाएंगे, ठीक है। तो छोटी क्लासेस के लिए ये मेथड बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है, क्योंकि वहाँ पर बच्चों को एक्सप्लोर करने के लिए छोड़ना पड़ता है, लेकिन इतने हाई लेवल की वो प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स नहीं कर सकते। यहाँ पे वेस्टेज ऑफ स्टूडेंट्स का टाइम भी होता है, क्योंकि हाइपोथेटिकल सॉल्यूशंस पहले फाइंड आउट करेंगे, हो सकता है वो गलत निकल जाए हर प्रॉब्लम के लिए, ठीक है। Then lack of suitable books and talented staff इस चीज़ को गाइड करने के लिए, difficult to cover syllabus, then time consuming method होता है ये, ठीक है। तो ये सारे डीमेरिट्स हैं इस चीज़ के। Then we will come to the project based method. अब देखिए जो इन चीज़ों की ना डाउट होता है बच्चों को, इसका फाउंडर कौन है, इसके जो फादर हैं वो तो है किल पैट्रिक बोलते हैं, लेकिन ये जो मेथड लेकर आए हैं ना, इसका कॉन्सेप्ट ये जॉन ड्यूई लेकर आए थे। इनके जो हैं हम कह सकते हैं शिष्य रह चुके हैं या फिर इनके स्टूडेंट एंड उसके बाद में इसके कोलीग भी रहे हैं जॉन ड्यूई के, तो वो है किल पैट्रिक। तो वो इसके जो है प्रोजेक्ट बेस्ड मेथड के फादर हैं। अगर आपको फादर पूछा जाए ना तो वो किल पैट्रिक हैं। क्लियर? ये किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है? Based on principle of learning by doing. यहाँ पर रोल ऑफ टीचर क्या होता है? लाइक अ गाइड और हेल्पर, या फिर हम कहते हैं कि फैसिलिटेटर का रोल होता है। बेसिकली फैसिलिटेटर जो सिर्फ इंफॉर्मेशन फैसिलिटेट करते हैं बच्चों को, ठीक है, लेकिन उनको प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं बताते, सिर्फ ये बताते कि आपको रॉ सा मटेरियल दे दिया कि ये चीज़ें यूज़ करके आपने अपना प्रोजेक्ट करना है, ठीक है। एज अ गाइड काम करते हैं, आपको कुछ भी डायरेक्ट सॉल्यूशन नहीं बताते किसी चीज़ का। क्लियर हो गया? जैसे स्क्रैप बुक्स बच्चे बनाते हैं ना स्कूल में, तो टीचर्स बता देते हैं इसको आप डेकोरेट करना है आपने, ये आपकी थीम है, ये आप मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, बनाओ क्या बनाओगे, यूज़ करो अपनी क्रिएटिविटी। तो वो क्या हो गया, प्रोजेक्ट बेस्ड मेथड्स हो गया। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, देखिए होल हार्टेड एक्टिविटी है, पूरा आप जब बच्चे इन्वॉल्व होंगे तभी क्या होगा, आउटपुट अच्छा निकल कर आएगा। Useful both inside and outside school, बच्चों की अच्छे से क्या होती है इसमें क्रिएटिविटी निकल कर आती है। कॉपरेट एक्टिविटी है, कॉपरेट कहाँ से शुरू आपको समझ में आएगा, टाइप्स में से। तो बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस है, चाइल्ड सेंटर्ड है, लॉजिकल पावर बच्चों की डेवलप होती है। अब टाइप्स में देखिए प्रोजेक्ट होते हैं, एक तो इंडिविजुअल और एक ग्रुप प्रोजेक्ट्स होते हैं। बच्चे या तो इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स असाइन होते हैं, लेकिन जो बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल कंप्यूटर का कोई सॉफ्टवेयर क्रिएट करना है या फिर कोई भी किसी सब्जेक्ट के हायर क्लासेस में प्रोजेक्ट्स मिलते हैं ना, तो वो ग्रुप के हिसाब से होते हैं। हर ग्रुप के मेंबर को अलग-अलग उनके रोल्स असाइन कर दिए जाते हैं। तो वो क्या है, कॉपरेशन डेवलप करती है बच्चों के अंदर कि अब हमें ग्रुप के अंदर रहकर ही काम करना है। अगर एक भी पर्सन ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से नहीं निभाई तो पूरे के पूरे ग्रुप को क्या मिल जाएगी, मतलब प्राइज नहीं मिलेगा ना, वो किसी आ, कोई रैंक पर नहीं आ पाएगा। क्लियर हो गई ये चीज़। अब इसके प्रिंसिपल्स देख लीजिए क्या है। Principle of purpose, principle of freedom. अब प्रोजेक्ट है तो किसी पर्पस के लिए बनाया जा रहा है। प्रिंसिपल ऑफ फ्रीडम, हर बच्चे को अपना रोल असाइन किया जाता है, फ्रीडम होती है कि जहाँ से तुम मटेरियल इकट्ठा करके लेके आना चाहते हो इसका लेकर आओ, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ एक्सपेरिमेंट, बच्चे एक्सपेरिमेंट करके सीखते हैं। प्रिंसिपल ऑफ रियलिटी, खुद से नॉलेज सर्च करते हैं तो वो क्या है, रियलिटी में मतलब रियल लाइफ से जुड़ते हैं। Then is principle of utility, अब जो चीज़ प्रोजेक्ट कर रहे हैं जिस चीज़ पर, वो उसका रियल लाइफ से रिलेशन हो, इस, इस तरह के प्रोजेक्ट्स बच्चे को असाइन किए जाने चाहिए। प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी, एक्टिविटी ही तो हो रही है बच्चों की। देन इज सोशल डेवलपमेंट, अब जब बच्चे ग्रुप में काम करेंगे या फिर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे तो वो सोशली भी क्या होंगे, डेवलप होंगे, ठीक है। समझ में आई इतनी बात। अब इसके जो स्टेप्स हैं देख लीजिए।
First is creating a situation, project है तो एक सिचुएशन उनको दे दी जाएगी, इस चीज़ पर आपने प्रोजेक्ट करना है। देन सिलेक्शन एंड ऑब्जेक्टिव्स, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और क्या आप चीज़ें उसके लिए सिलेक्ट कर रहे हैं, प्लानिंग होगी, फिर उसकी एग्जीक्यूशन होगी, फिर देखेंगे कि इवेलुएट होगी कि क्या इसमें कमियां रही हैं, क्या बच्चों का रोल रहा है। देन उस चीज़ की रिकॉर्डिंग भी होगी, हर बच्चे का इंडिविजुअल रिकॉर्ड रखा जाता है कि इस बच्चे ने ये इसमें काम किया है, इसकी परफॉर्मेंस किस तरह की रही है, ठीक है, एंड सो एंड सो। तो इसके मेरिट्स डीमेरिट्स है वो भी आप देख सकते हैं। साइकोलॉजिकल मेथड है ये, परमानेंट नॉलेज होती है क्योंकि प्रोजेक्ट में क्या है, लर्निंग बाय डूइंग है, तो वो नॉलेज क्या होती है, परमानेंट होती है। Then develop thinking power, respect for dignity of labour, ये होती है। डिस्करेज रोट मेमोराइजेशन, यानी कि रट्टाफिकेशन को बिल्कुल ये मानता नहीं है, क्योंकि लर्निंग बाय डूइंग और रोट मेमोराइजेशन ये दोनों एंटी हैं एक दूसरे के, या तो रोट मेमोराइजेशन होगी या फिर लर्निंग बाय डूइंग होगी, ठीक है। देन प्रैक्टिकली बच्चा नॉलेज गेन करता है एंड लर्निंग बाय डूइंग हम तब से बोल रहे हैं, तो ये पॉइंट आ ही गया मेरिट्स में। इसके बाद टाइम कंज्यूमिंग है, डीमेरिट्स में देखिए syllabus can not be completed in time, expensive methods है और हाईली एक्सपीरियंस टीचर्स चाहिए। अगर आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं ना, गाइड करने के लिए भी एक्सपीरियंस टीचर की ज़रूरत होती है जो प्रोजेक्ट में बच्चों को टाइम टू टाइम गाइड कर पाए। अगर वो गलत दिशा में जा रहे हैं तो टीचर को पता लगेगा, तभी तो वो रोकेगा ना बच्चों को कि आप ये चीज़ गलत डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ये चीज़ ऐसे नहीं इस डायरेक्शन में मूव करिए, अपनी एफर्ट्स इस डायरेक्शन में लगाइए, ठीक है। Then this is suitable for small groups only and neglects individual differences. ये कुछ डीमेरिट्स हैं जो इसके देखने को मिले हैं। सो, इसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारे पास एनालिसिस मेथड, ठीक है। हमने बात की थी एनालिसिस मेथड, तो इसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, विश्लेषण विधि भी कह देते हैं, ठीक है। तो एनालिसिस मेथड में बेसिकली क्या होता है, मैं आपको ओवरऑल बताती हूँ, बिल्कुल इजीली समझ में आ जाएगा। कोई भी मैं कहती हूँ एमसीक्यू आ जाए, आप बड़े अच्छे से इस चीज़ को अटेम्प्ट कर सकते हैं। कोई बड़ी प्रॉब्लम है हमारे पास, उसको हमने छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़कर सॉल्व कर लिया, ठीक है, छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़ दिया उसको। फॉर एग्जाम्पल आपकी बुक है, एक यूनिट है, हम कहते हैं ना कि एफए में यूनिट वन आएगी, यूनिट वन में फर्दर तीन चैप्टर्स हैं, तो ये जो तीन चैप्टर्स हैं ना, ये यूनिट्स हैं ये वाली, और ये जो बड़ा आपको यहाँ पर शो हो रही है प्रॉब्लम, ये क्या है, एक यूनिट है, यूनिट में तीन चैप्टर्स हैं, क्लियर। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैथ्स का हमने बोर्ड मैथ्स का एग्जाम्पल ली थी, ठीक है। बोर्ड मैथ्स के एग्जाम्पल में काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं एक ही क्वेश्चन के अंदर, तो हम पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, यहाँ पे माइनस आ गया, फिर इसको पहले इसको सॉल्व कर लीजिए अलग अलग, फिर इन सभी को कंबाइन कर दीजिए, यहाँ पे माइनस कर देंगे, यहाँ पे फिर जो इसका आंसर है इसको प्लस कर देंगे। इंडिविजुअली इसको हमने क्या कर दिया, पार्ट्स में ब्रेक कर लिया, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है, एनालिसिस करना, प्रॉब्लम को इकट्ठा सॉल्व नहीं करना, उसको टुकड़ों में देखना कि इस चीज़ का हल कैसे होगा, इस चीज़ का हल कैसे होगा, ठीक है। समझ में आ गई ये चीज़। तो अब इसके जो मेन पॉइंट्स है वो हम देख लेते हैं।
तो ये क्या है बेसिकली जो इसका मेन पॉइंट है ना, जो इसका हम कहते हैं हार्ट ऑफ एनालिसिस मेथड, ये किस तरफ बढ़ता है, फ्रॉम अननोन टू नोन, यानी कि जो चीज़ हमें नहीं पता वहाँ से हम स्टार्ट करते हैं और जो चीज़ पता है वहाँ तक मूव ऑन करते हैं। ये क्या है, मेथड ऑफ डिस्कवरी है, क्योंकि बच्चे खुद देखते हैं ना इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन किस तरह से निकलेगा। प्रॉब्लम्स को पहले कुछ भागों में तोड़ देते हैं, यानी कि मीनिंगफुल लर्निंग होती है और यहाँ पे एक्टिव लर्नर होता है, क्योंकि लर्नर का दिमाग जहाँ पे चलता है ना ज़्यादा, उसकी इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होती है, वहाँ पे लर्नर क्या होता है, हमेशा एक्टिव होता है। तो दिमाग चलेगा तो ये डेवलप थिंकिंग एंड रीजनिंग भी होगी। ये एक साइकोलॉजिकल मेथड है। यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले सकते हैं कंस्ट्रक्शन इन मैथमेटिक्स या फिर जो प्रोजेक्ट्स हैं कंप्यूटर में। अगर जिन बच्चों ने कंप्यूटर किया उनको पता होगा कि कंप्यूटर के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वहाँ पर हम कितने फेजेस से गुजरते हैं, है ना। पहले प्लानिंग होती है, प्लानिंग के बाद जो, अ, चार फेजेस होते हैं बेसिकली इसके, तो वो क्या है छोटे-छोटे पार्ट्स में तोड़ देते हैं पूरे प्रोजेक्ट को, ठीक है। टेस्टिंग होती है हर एक चीज़ की फाइनल में। तो इसी तरह से अगर हम मैथमेटिक्स में किसी चीज़ को कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं, कोई एंगल कंस्ट्रक्ट करना है, सपोज 60 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है, तो सबसे पहले क्या किया जाएगा, एक लाइन ड्रॉ की जाएगी, फिर कंपास 60 डिग्री पर खोली जाएगी, फिर यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ करेंगे, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है इसका वो किया जाएगा। तो ये क्या है, ब्रेक किया है एक बड़ी प्रॉब्लम को, 60 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है तो स्टेप बाय स्टेप। तो इसका एक और मेन पॉइंट है कि सारा काम जो होगा ना step by step move on होगा, ताकि हम फाइनल उस चीज़ को सोल्यूशन की तरफ पहुंच पाएँ। क्लियर हो गई इतनी चीज़। अब इसके बिल्कुल जो विपरीत हम कह सकते हैं, बिल्कुल एंटी जो है वो है सिंथेसिस मेथड। सिंथेटिक मेथड भी कुछ कहा जाता है इसको। तो देखिए हम पहले एक प्रॉब्लम से यूनिट्स की तरफ बढ़े थे, यूनिट से सॉरी चैप्टर्स की तरफ बढ़े थे, छोटे पार्ट्स की तरफ बढ़े थे। लेकिन सिंथेसिस मेथड में क्या होता है, बिल्कुल उल्टा होता है। हमें कुछ पार्ट्स दिए हुए हैं, हमने उनको कंबाइन करके एक मीनिंगफुल यूनिट बनाना है, यानी कि कुछ चीज़ें हमें पता है वहाँ से हम किस तरफ मूव ऑन करेंगे, जो चीज़ हमें नहीं पता, ठीक है, वहाँ पर मूव करेंगे। यानी कि ये चीज़ क्या होती है, शॉर्ट एंड कंसाइज होती है। शॉर्ट एंड कंसाइज चीज़ से हम एक एज अ होल बड़ी चीज़ बनाते हैं। इसमें देखिए हम अगर देखें ना as compare to analysis method, ज़्यादा मेंटल एफर्ट्स बच्चे के यूज़ नहीं होते, क्योंकि किसी चीज़ को पार्ट्स में तोड़ना एक चैलेंजिंग टास्क होता है, लेकिन उन सभी को जोड़ देना इतना चैलेंजिंग नहीं होता। Then it develop speeds and accuracy. तो इसमें एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक ट्रायंगल आपको गिवन है, ठीक है। तो एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है ट्रायंगल की, कि तीनों एंगल्स का सम क्या है, 180 डिग्री है। तो आपको दो एंगल दे दिए, एक 30 डिग्री दे दिया, ठीक है, एक आपको दे दिया 60 डिग्री। तो पूछा गया है कि ये जो एंगल बच गया ये आपके पास कितना होगा।
वैसे ये बिल्कुल मैंने गलत बना दिया क्योंकि ये भी क्या है एक्चुअली 60 नज़र आ रहा है, ठीक है। तो दोनों एंगल 60 हैं, तो ये वाला एंगल कितना होगा, तो हम इन दोनों को ऐड कर देंगे और 180 में से माइनस कर देंगे, तो ये भी एंगल कितना निकल के आएगा, 60 डिग्री। यानी कि हमें क्या पता था, ये यूनिट्स पता थे और हमें ये निकालना था, तो फ्रॉम नोन टू अननोन चीज़ हम मूव कर गए इस चीज़ पे, ठीक है। ये एग्जाम्पल आप इस चीज़ में ले सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद है हमारे पास hueristic method, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, अन्वेषण विधि, ठीक है। तो साथ साथ में हिंदी, बाकी आप मैं समझा हिंदी में रही हूँ तो सभी स्टूडेंट्स को ये अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। ह्यूरिस्टिक का मीनिंग क्या होता है कि मैंने ये चीज़ डिस्कवर की है, मैंने ये मेथड से ये चीज़ पता करवाई है, आई I mean mean कि खुद से किया है मैंने ये कुछ भी जो भी किया है, ठीक है, hueristic method में। तो इसका मीनिंग होता है कि आई डिस्कवर्ड दिस थिंग. तो ये जो मेथड है ये भी किसने डिस्कवर किया है, प्रोफेसर आर्मस्ट्रॉन्ग ने। ये डायरेक्ट पूछा जाता है कि hueristic method किन्होंने डिस्कवर किया है, ये है प्रोफेसर आर्मस्ट्रॉन्ग। और इनका जो बेसिक प्रिंसिपल है ना, ये लर्निंग बाय डूइंग का। अब देखिए लर्निंग बाय डूइंग पर काफ़ी सारे मेथड्स हैं। तो ये बेसिकली क्या करता है कि साइंटिफिक एटीट्यूड बच्चे का डेवलप करता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है, ओरिजिनलिटी होती है क्योंकि बच्चा खुद से अपना कंटेंट क्रिएट करता है, जो भी नॉलेज लेकर आता है खुद की ओरिजिनल लेकर आता है। इंडिपेंडेंस ऑफ जजमेंट होती है, थिंकिंग पावर बच्चे की इंक्रीज होती है इस मेथड से। नेक्स्ट इसके बाद है हमारा प्लेवे मेथड, और इसके ओरिजिनेटर हैं हेनरी कुक, ठीक है। ओरिजिनेटेड किसने किया है इसको, हेनरी कुक ने प्लेवे मेथड, यानी कि खेल खेल में सीखना। तो इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं, फिर से learning by doing, individual difference को ध्यान में रखा जाता है। जो बच्चा, वैसे प्लेवे मेथड जो है ना छोटी क्लासेस के लिए अडॉप्ट किया जाता है, जैसे हम बोलते हैं प्लेवे स्कूल, किंडर गार्डन है ना, किंडर गार्डन होता है, तो वहाँ पर बच्चे क्या है ना, उनको ऐसे क्लासरूम का एनवायरनमेंट नहीं दिया जाता, टॉयज दे देते हैं, ब्लॉक्स दे देते हैं, रिंग्स होती हैं बड़ी से छोटी की तरफ अरेंज करना, बच्चे खेल कर सीखते हैं कि सबसे पहले बड़ी रिंग डालेंगे, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, इस तरह से। तो ये क्या है, चाइल्ड सेंटर्ड मेथड है कंप्लीटली, बच्चे अपने हिसाब से खेलते हैं और खेल खेल में चीज़ें सीख जाते हैं, ठीक है। ये तीन इसके बेसिकली जो प्रिंसिपल्स हैं। इसके बाद है हमारे पास ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड, यानी कि मैं इस मेथड को बोलती हूँ दिमाग में हलचल पैदा करने वाला मेथड। और ये जो मेथड है ना, ये कब काम आता है, जब हम किसी टीम में काम कर रहे हैं या फिर किसी ग्रुप में वर्क कर रहे हैं। ग्रुप में काम करते हुए हम जैसे कहते हैं ना कि हमारी जीडी हो रही है, ग्रुप डिस्कशंस हो रही हैं, तो हर किसी के व्यूज़ इंपॉर्टेंट है, हर कोई मेंबर इसमें पार्टिसिपेट करता है, अपने व्यूज़ हर कोई बताता है, ठीक है। Process of developing creating solutions to problems, एक टॉपिक दे देते हैं, उसके रिलेटेड बच्चे अपने अपने व्यूज़ लेकर आते हैं सामने।
हर बच्चा जो है अपने पर्सनल व्यूज़ देता है, अपने आइडियाज़ देता है। यहाँ पर डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है। डाइवर्जेंट मीन्स ये भी सोच आ गई, ये भी आ गया, ये भी सॉल्यूशन आ गया, ये भी सॉल्यूशन आ गया। यहाँ पर है एक प्रॉब्लम और ये है मल्टीपल सॉल्यूशंस। और ये मल्टीपल सॉल्यूशंस भी कौन लेकर आए हैं? सभी बच्चे जो उस ग्रुप के मेंबर्स हैं, ठीक है। तो ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड्स में क्या होता है, बेसिकली इसमें ग्रुप होता है और ग्रुप का हर मेंबर जो है इसमें एक्टिवली इन्वॉल्व होता है, एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। तो इसके जो रूल्स हैं वो देख लीजिए। One conversation at a time, जैसे हम कहते हैं ना पार्लियामेंट में एक बंदा एक टाइम पर एक ही बंदा बोलेगा, तो इसके रूल्स होते हैं कि ग्रुप डिस्कशन में जब एक बंदे की टर्न आ गई वो अपने व्यू सामने रखेगा, सभी बाकी फोकस रखेंगे कि उसने क्या पॉइंट्स बोले हैं, फिर दूसरा कोई अपना नया विचार लेकर आएगा। यहाँ पर एनकरेज वाइल्ड आइडियाज, ओके, जो आपके दिमाग में आता है ना आइडिया, कितना भी धांसू आइडिया हो आप सामने लेकर आओ उस चीज़ को। फिर उसके बाद जजमेंट पेश की जाती है जो उस ग्रुप को देख रहा है, जो टीचर उसको देख रहा है या फिर हेड जो है। ऐसे नहीं होता कि बिल्कुल बिंदास वो ग्रुप डिस्कशन कर रहे हैं और कोई उनको जज करने के लिए नहीं है। जज करने के लिए कोई ना कोई टीचर, कोई इन्विजिलेटर, कुछ ना कुछ कोई बंदा तो बैठा होगा ना हेड, तो वो जज करेगा based on the ideas of others कि इस चीज़ का डिस्कशन का निष्कर्ष क्या निकालना है, कौन सा आइडिया सबसे बेस्ट है, ठीक है। ये इसके कुछ रूल्स होते हैं। I am sure ये आपको समझ में आ गई होगी ये चीज़। और यहाँ पर हमारी ये टेंथ मेथड ऑफ टीचिंग जो है ये भी हमारी कंप्लीट होती है फ्रेंड्स। और I am sure इससे आपको सारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको किसी में कोई भी शंका हो, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे बेशक कमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आपकी marathon session, first marathon of this series हम कह सकते हैं। और ये देखिए सिर्फ CDP के लिए नहीं है, चाहे आप साइंस के स्टूडेंट्स हैं, एसएसटी के हैं, ईवीएसई के हैं, ठीक है, या फिर मैथमेटिक्स के हैं, whatsoever subject you have opted, ये सभी के लिए मार्क कर लीजिए स्टार के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है methods of Teaching. और देखिए अगर आपको ये हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने ग्रुप्स में, ठीक है। Make these videos worth by sharing ahead. So friends, see you in the next session with a new overwhelming topic. Till then, keep watching friends.